हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के साथ एक green kadhi pakode की sabji ki recipe शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ही बनाना आसान है और एक बार अगर आप इस तरीके से बना लेंगे तो आप बार बार इस तरह से बनाना चाहेंगे। चलिए इसे हम स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हम एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसमें आधा कप बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, आधा कप हम प्याज लेंगे। प्याज को मैंने लंबे आकार में और बिल्कुल बारीक काटा है। एक कप मेथी के पत्तों को काट के ले लेंगे। यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप बारीक कटी हुई और लंबे आकार में कटी हुई आलू को लिया है। इसके साथ ही इसमें हम पाँच बड़ी चम्मच बेसन डालेंगे, तीन बड़ी चम्मच हम चावल का आटा डालेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच इसमें हम अजवाइन डालेंगे, एक छोटी चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। नमक यहाँ पे स्वाद के अनुसार डालेंगे। मैंने एक छोटी चम्मच और एक चौथाई छोटी चम्मच के करीब डाला है। एक छोटी चम्मच इसमें हम हल्दी का पाउडर डालेंगे, मिर्ची पाउडर स्वाद के अनुसार डालेंगे। आप यहाँ पर हरी वाली मिर्ची को भी बारीक काट के डाल सकते हैं। बस अब इन सभी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे हमें पानी नहीं डालना है, बस इसी तरह से हमें इसे मिला लेना है और ये अच्छे से सभी इकट्ठा हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से देखिए ये हमारा अच्छे से सब मिल चुका है। अब इसमें से एक हम छोटे-छोटे साइज के बॉल्स तैयार कर लेंगे। हमें बिल्कुल छोटा-छोटा ही बॉल्स तैयार करना है। तो मैंने इस तरह से सारे बॉल को तैयार करके रख लिया है। अब एक कढ़ाई में मैंने पहले से ही सरसों तेल को मीडियम हीट पे गरम कर लिया है। तेल को हमें ज़्यादा गरम नहीं करना है, वरना ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसमें अब हम पकौड़े डालेंगे और इसे धीमी आंच पर हम अच्छे से दोनों तरफ से पलट पलट के हम इसे पका लेंगे। इसे धीमी आंच पे ही पकाना है, वरना अंदर से ये कच्चा ही रह जाएगा। तो इस तरह से हमारे सभी सब्जी वाले जो पकौड़े हैं ये बनके तैयार हो जाएंगे। तो हम इस तरह से इसे निकाल लेंगे और जो हमारा बचा हुआ है उसे भी हम इसी तरह से बना करके रख लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप सभी को मेरी यह रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे सपोर्ट करना, इसे अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करना। अब एक हम बड़ा सा बाउल लेंगे और उसमें एक कप दही लेंगे। दही आपका अगर एक दो दिन का भी खट्टा है तो वो भी चल जाएगा। दो बड़ी चम्मच इसमें हम बेसन डालेंगे और पानी यहाँ पे हम चार कप डालेंगे। तो हम यहाँ पे चार कप पानी डाल देंगे। इसके साथ ही हम थोड़ा सा मसाला भी डालेंगे। तो एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। यहाँ पे मैंने डेढ़ छोटी चम्मच के करीब डाला है। एक चौथाई छोटी चम्मच हम गरम मसाला का पाउडर डालेंगे और इन सभी को अब अच्छे से एक बार फेंट लेंगे, जिससे कि इसमें बेसन की कोई गुठली नहीं रहे। तो इस तरह से ये हमारा तैयार हो चुका है। इधर हम कढ़ाई लेंगे, एक बड़ी चम्मच हम सरसों का तेल गरम कर लेंगे। जैसे ही सरसों का तेल गरम हो जाएगा, आधी छोटी चम्मच हम सरसों का दाना, एक चौथाई छोटी चम्मच हम जीरा डालेंगे, दो चुटकी हम मेथी का दाना डाल देंगे। इसके साथ ही दो चुटकी हम कलौंजी, जिसे हम मंगरेला के नाम से भी जानते हैं, वो डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हम अजवाइन और चुटकी भर हम इसमें हींग डाल देंगे। हींग से बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अब इसमें एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई हम लहसुन डालेंगे। अगर आप लहसुन खाते हैं तो ज़रूर डालिएगा। यहाँ पे अब मैं एक प्याज को बारीक काट के डाल दूँगी और इसे हम एक मिनट के लिए पका लेंगे धीमी आंच पे। तो इसे हमें प्याज को ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक मिनट ही पकाना है। अब इसमें हम आधा कप पालक का पेस्ट बना के डाल देंगे और उसे धीमी आंच पर हम तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। पालक को मैंने कच्चा ही पानी थोड़ा सा डाल के और उसका पेस्ट तैयार कर लिया था। यहाँ पे जो हमने दही वाला मिक्सचर तैयार करके रखा है उसे हम अब इसी में डालेंगे और आंच जो है वो बिल्कुल हम तेज़ कर देंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। लगातार हमें तब तक चलाना है जब तक कि इसमें एक अच्छा सा उबाल ना आ जाए। अच्छा से उबाल आ जाएगा तब हम गैस को जो है बिल्कुल धीमी कर देंगे और इसे धीमी आंच पर छः से आठ मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। शुरू में आपको तेज़ चलाते रहना है तेज़ आंच पे, जिससे कि दही आपका ना फटे। तो इस तरह से ये हमारी कढ़ी जो है पक के तैयार हो गई है और जो हमने सब्जी वाले पकौड़े तैयार करके पहले से रखे थे उसे डालेंगे। एक मिनट के लिए इसे और पकाएंगे और गैस बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारी सब्जी वाली कढ़ी पकौड़े जो है ना बहुत ही मज़ेदार तैयार हो चुका है। कुछ ठंडा होने के बाद देखिए ये किस तरह से हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके सामने सारी सब्जियां फेल हो जाती हैं। तो आप इसे चावल के साथ ज़रूर खाइएगा, बहुत ही टेस्टी होती है। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ सपोर्ट करना। खुश रहें।